ठीक है, human anatomy physiology unit first हम लोग पढ़ रहे हैं। आज हम लोग लेक्चर 5 की बात करेंगे। आज बात करेंगे Cytoplasm. कल आपने देखा था कि पार्ट्स ऑफ सेल को तीन भागों में डिवाइड करते हैं ना, पहला cell membrane, दूसरा nucleus और तीसरा Cytoplasm.
Cell membrane, nucleus,
ठीक है, तो हम दूसरा पढ़ेंगे Cytoplasm, लास्ट में पढ़ेंगे न्यूक्लियस। तो अब Cytoplasm मैंने आपको बताया था क्या था कि किसी भी सेल के अंदर, आपको याद होगा, किसी भी सेल के अंदर जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस अंदर न्यूक्लियोप्लाज्म होता है, सेल मेम्ब्रेन से लेकर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बीच में, ये बीच में जो भी लिक्विड पूरा भरा है वो सारा क्या है, Cytoplasm.
cytoplasm.
तो Cytoplasm ही जो है वो, जैसे हमारे शरीर में रक्त अगर सारा निकाल दिया जाए तो हमारे जीवन तो बेकार है, खत्म हो जाएगा। उसी तरह किसी भी सेल के जीवन का पूरा आधार उसका Cytoplasm, वो उसका रक्त है, उसका ब्लड है।
Cytoplasm होता है।
और Cytoplasm से ही सभी अंगों को न्यूट्रिशन मिलता है और Cytoplasm सेल को भी अपना क्या होता है, न्यूट्रिशन मिल रहा है। तो Cytoplasm की बात करें तो इसमें करीब 75 से लेकर 90% तक सिर्फ पानी होता है। पूरे Cytoplasm में करीब इतना पानी होता है। और उस 10% की बात करें तो इसमें भी कई चीज होती हैं।
Nutrients.
उसमें ऑर्गेनलीज है, यानी कुछ अंग है, और प्रोटीन्स हैं, एंजाइम्स हैं, ठीक है, ग्लूकोज है, फैट है, ठीक है, ऐसे बहुत सी चीजें होती है और बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, आयंस होते हैं किसी भी Cytoplasm में 10% के कंटेंट में। बाकी मैक्सिमम केस में क्या होता है, ऑर्गेनलीज। और ऑर्गेनलीज आपको पता है ना, जैसे राइबोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, तो जो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स प्रेजेंट हैं वो ऑर्गेनलीज है। तो बेसिकली आपको Cytoplasm के अंदर Cell Organelles के ही बारे में पढ़ना है, Cell Organelles के ही बारे में पढ़ना है। ऑर्गेनलीज में जैसे अगर लिखना शुरू करें तो जैसे राइबोसोम हो गया, राइबोसोम नंबर 1 ले लिया हमने, दूसरा हमने ले लिया एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, तीसरा हमने ले लिया mitochondria,
Mitochondria,
Yes sir.
ठीक है,
Lysosome,
lysosome, lysosome,
और उसके बाद हम चौथा चलो लाइसोसोम ले लेते हैं,
centrosome.
centrosome,
ठीक है, पांचवा हम गोल्जी बॉडी ले ले रहे हैं, गोल्जी बॉडी है, छठवा सेंट्रोसोम है, ठीक है। इस तरह से करके बहुत सारे ऑर्गन्स हैं जो Cell Organelles हैं। तो आपको हेडिंग Cytoplasm के अंदर में इन्हीं सब ऑर्गन्स के बारे में पढ़ना और ये ऑर्गन्स बाय नेम एग्जाम में आते हैं, ठीक है, बाय नेम आते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे राइबोसोम की बात करेंगे। पहली बात करेंगे राइबोसोम की। तो राइबोसोम की बात करा जाए तो सेल के अंदर Cytoplasm में छोटे छोटे गोले आकार के, सर्कुलर शेप्ड के कुछ ऑर्गन्स पाए जाते हैं जिनको हम लोग जिसको राइबोसोम कहते हैं, ठीक है ना, राइबोसोम कहते हैं। बाकी इसका अल्टमान और बैलेड ने इसका डिस्कवरी की थी, मैं उसको भी दिखाता हूँ नोट्स में, ठीक है। तो राइबोसोम की अगर स्ट्रक्चर की बात की जाए तो राइबोसोम का स्ट्रक्चर कुछ यूं है, कुछ यूं होता है राइबोसोम का स्ट्रक्चर। उसके स्ट्रक्चर में देखा जाए तो दो पार्ट होता है, एक ये छोटा वाला पार्ट है, एक ये बड़ा वाला पार्ट है। सब यूनिट्स हैं, छोटे पार्ट हैं, और ये दो छोटा और दोनों बड़ा, ये एक स्ट्रक्चर होता है राइबोसोम का। तो ये this is called smaller sub unit.
Hmm.
ये जो छोटा वाला भाग है इसको कहते हैं स्मॉलर सब यूनिट, और बड़े वाले भाग को कहते हैं लार्जर सब यूनिट। ये राइबोसोम की बात कर रहे हैं हम, स्मॉलर सब यूनिट और लार्जर सब यूनिट की बात कर रहे हैं। और दोनों सब यूनिट आपस में जिससे जुड़े होते हैं वो कौन सा आयन होता है? Magnesium ion.
Magnesium ion.
यानी मैग्नीशियम आयन के हेल्प से ही दोनों सब यूनिट आपस में जुड़े होते हैं।
मैग्नीशियम। जो
अगर ये आयन ना हो तो ये दोनों सब यूनिट का जुड़ना आपस में पॉसिबल नहीं।
नहीं।
ओके, तो आगे बात करते हैं, इस राइबोसोम की बात करें तो ये एक सिंगल लेयर्ड मेम्ब्रेन होता है, this is unit membrane. ठीक है, अभी आप बहुत से स्ट्रक्चर पढ़ेंगे इसमें ऑर्गेनिज्म जिसमें डबल मेम्ब्रेन होता है, है ना, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट हो गया।
Hmm.
तो ये यूनिट मेम्ब्रेन है, यानी इसमें सिंगल सा मेम्ब्रेन होता है जो प्रोटीन का मेम्ब्रेन बना होता है। ठीक है, और इसके अंदर कोई भी खास फ्लूइड व्लूइड भरा नहीं होता, कोई लिक्विड इसके अंदर फिल नहीं होता, एक सॉलिड स्ट्रक्चर होता है, बहुत छोटा सा स्ट्रक्चर है, सॉलिड स्ट्रक्चर है। इसका डायमीटर की अगर हम बात करें तो करीब 0.2 माइक्रॉन से लेकर 1 माइक्रॉन के बीच में इनका डायमीटर होता है, यानी इनकी जो साइज होती है बहुत छोटा होता है, जो हमको देख नहीं सकता अपनी आंखों से। ठीक है, ये हमारा सीधा सा राइबोसोम है। अगर राइबोसोम क्या होता है, इसको दो भागों में डिवाइड किया जाता है।
Hmm.
राइबोसोम दो प्रकार के होते हैं, एक 70S ribosome होता है, एक 80S ribosome होता है।
70 80 S.
Yes.
ठीक है, 70S ribosome पाया जाता है जो अनडेवलप या पुअरली डेवलप्ड ऑर्गेनिज्म है, जो प्रोकैरियोटिक सेल्स वाले, जैसे बैक्टीरिया हो गया, वायरस हो गया, फंगस हो गया, प्रोटोजोआ हो गया, ये सब क्या है, ये सब प्रोकैरियोटिक है।
Hmm.
अगर इसको हम यहाँ पे लिख दें तो ये सभी क्या है, प्रोकैरियोटिक। तो ऐसा कोई सेल जो प्रोकैरियोटिक सेल होता है उसमें क्या पाया जाता है, 70S ribosome.
70
हम लोग की बॉडी डेवलप्ड है, हम लोग एनिमल, हम लोग कौन सा सेल है, यूकैरियोटिक सेल, यानी जो पूरी तरह से विकसित सेल है, तो यूकैरियोटिक सेल में क्या पाया जाता है, 80S पाया जाता
Hmm.
80 S.
है। क्लियर हो गया, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक।
इसमें एस का मतलब क्या होता है?
इसका मतलब इसको यूनिट की तरह देखा जाता है, सब यूनिट बोला जाता है, ठीक है, क्योंकि इसमें दो सब यूनिट है ना, तो सब यूनिट का कंपोजिशन मिला के इसको एस बोलते हैं। तो ठीक है, 80S और 70S clear हो गया। 70S कहाँ पाया जाता है, प्रोकैरियोटिक, छोटे जंतुओं में, छोटे ऑर्गेनिज्म में जो विकसित नहीं है, बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, है ना। और बाकी हम लोगों में जो डेवलप्ड है, कॉर्डेटा, मैमल्स, यानी हम लोग, बाकी सब में क्या पाया जाता है, यूकैरियोटिक।
और डेटा मैमल
अब आगे देखते हैं, इसको थोड़ा सा कोई चीज और याद करना है कि 70S में भी जो राइबोसोम होगा सेम कहानी उसके साथ भी होगी। ठीक है, सेम कहानी उसके साथ भी होगी। 70S थोड़ा छोटा होगा, 80S थोड़ा बड़ा होगा। तो 70S में भी smaller sub unit, larger sub unit,
40 S 30 S.
Yes.
हाँ, Larger
smaller sub unit, larger sub unit.
Hmm.
इसमें जो स्मॉलर सब यूनिट होता है वो 30S और larger sub unit is 50S।
30 30 S. 50 S.
आ जाइए, इसमें स्मॉलर सब यूनिट जो है वो 30S है और लार्जर सब यूनिट क्या है, 50S है।
50S।
इसकी बात करें यूकैरियोटिक में तो स्मॉलर सब यूनिट 40S
Yes,
40
और लार्जर सब यूनिट 60,
60S। 60S।
60 है।
स्मॉलर 40S और लार्जर क्या है 60S। तो अब ये क्या हो रहा है, जब थोड़ा जोड़ो 30 50 80, नाम क्या है,
80। 70।
70 S.
40 60,
100।
100 80 S.
नाम क्या है। अब ये कहाँ से आता है, बड़ा कंफ्यूजन होता है, लोगों को याद नहीं होता कि कैसे ये हो गया। जब दो सब यूनिट जुड़ रहे हैं तो इसको 30 50 80 होना चाहिए, 70 कैसे हो रहा है, 40 60 100 होना चाहिए था, ये 80 कैसे हो रहा है। तो समझो मेरे पास एग्जाम्पल है, ये मेरे पास मार्कर का पेन है, 12 पॉइंट है। हमने माना कि इसकी लंबाई यहाँ से यहाँ तक कितनी है, 10 सेंटीमीटर, कितनी है, 10 सेंटीमीटर।
10
और ये मैंने माना कि जो हमारा पेन है इसकी लंबाई है 3 सेंटीमीटर, इसकी जो कैप है इसकी है 3 सेंटीमीटर। हमने इसको ऐसे जोड़ दिया तो इसकी लंबाई कुल कितनी हो गई,
13 सेंटीमीटर।
13।
13 सेंटीमीटर हो गई।
हाँ।
अब अगर हम उसको ऐसे जोड़ दें तो क्या ये 13 है?
नहीं।
नहीं।
13 तो नहीं है,
नहीं।
हाँ।
क्योंकि इसका कुछ पार्ट इसके कुछ पार्ट को कवर कर रहा है, यानी कुछ भाग इसका इसके अंदर घुसा हुआ। अगर हम इसको ऐसे रखते तो ये 13 होता,
हाँ।
हाँ, हो जाए।
लेकिन हमने इसको ऐसे रखा बंद करके तो ये 13 नहीं है।
नहीं है।
क्लियर हो गया होगा, क्योंकि स्मॉलर सब यूनिट का कुछ पार्ट लार्जर सब यूनिट के अंदर धंसा होता है,
हाँ सर।
यस।
That's why ये इसके इसके प्लस के बराबर ये प्लस नहीं होता है ना। तो अब आप चेक कर सकते हैं, अगर आपको तैयारी करनी नीट लेवल की जो लोग करते हैं तो इस पे क्वेश्चन पूछ सकता है कि how many part is insert inside the in the 70S ribosome. अब देखो 30 50 80 और 80 माइनस 70 कितना बचा, 10, यानी
10।
10
10S, यानी 10 पार्ट जो है वो इंसर्ट है। इसमें देख लो 40 60 100 माइनस 80 बराबर 20, यानी 20 पार्ट इसमें इंसर्ट है, यानी इसमें 20 पार्ट घुसा हुआ है और इसमें 10 पार्ट घुसा हुआ
20।
10 5
है। तो ये सिंपल सा है, तुम लोग लेवल इतना हाई फाई नहीं पूछा जाता, बस सिंपल सा डेफिनेशन स्ट्रक्चर याद करना होगा। क्लियर हो गया 70S और 80S ribosome. अब क्लियर बात करते हैं, आगे बात करते हैं इसका फंक्शन क्या होता है। तो राइबोसोम का मेन फंक्शन है ट्रांसलेशन।
प्रोटीन।
ट्रांसलेशन ना अनुवाद करना, कि प्रेजेंट को पास्ट में बदलो, पास्ट को फ्यूचर में बदलो, ये सब नहीं, वो ट्रांसलेशन दूसरा है।
नहीं। प्रोटीन synthesis.
This is the अनुलेखन, इसको कहते हैं protein synthesis is the second word, you can say protein synthesis, यानी कि हम ट्रांसलेशन को बोलते हैं प्रोटीन सिंथेसिस। आपने पढ़ा होगा कि हमारे बॉडी में, अब को समझो कहानी, हमारे बॉडी में जेनेटिक कोडान होते हैं, पता है जेनेटिक कोडान होते हैं।
यस। हाँ सर।
जेनेटिक कोडान जैसे कि आपने पढ़ा था AUC, UUC, UUG,
हरगोविंद। yes sir. हाँ।
UC उगा उगा।
AUG, GUC, अभी आगे मिलेगा, अगर आपने इंटर नहीं पढ़ा है तो आगे मिलेगा आपको Pharmacy में भी, जब आप बायोकेमिस्ट्री पढ़ेंगे तो ये सब है कोडान है।
Yes sir.
अब जब तीन कोडान आपस में इकट्ठा होते हैं ना भैया, ये अलग अलग कोडान, मैंने माना कि UUC, है ना।
हाँ सर। हाँ।
अब ये तीन कोडान जब इकट्ठा होते हैं तो क्या बनता है, एक जेनेटिक कोडान बनता है, जिससे एक अमीनो एसिड बनता है।
यस।
क्या बनता है,
एक
एक अमीनो एसिड।
एक अमीनो। और जब कई अमीनो एसिड आपस में जुड़ते हैं तो एक प्रोटीन बनता है,
प्रोटीन के
यस।
ठीक है। यानी कि कई अमीनो एसिड जुड़ते हैं तो प्रोटीन बनता है। तो अब ये अमीनो एसिड से प्रोटीन बनेगा कहाँ, अमीनो एसिड से प्रोटीन बनेगा कहाँ, वो बनता है राइबोसोम के अंदर।
अंदर।
यानी राइबोसोम के अंदर ही ये अमीनो एसिड से प्रोटीन का बन पाना पॉसिबल है। जैसे आप मार्केट से सब्जी लेके आइए, आप कुछ भी लेके आइए, अंडा करी वरी बनाना हो मान लीजिए, बनाना तो बताना हमको भी, तो अगर आप बनाइए तो अब आप जाके कहाँ बनाएंगे, अपने किचन में कि बाथरूम में कि बेडरूम में, कहाँ बनाएंगे?
किचन में बनाएंगे।
किचन में। क्योंकि किचन में क्यों ऐसा बना रहे हैं, क्योंकि किचन में ही सारे चूल्हा स्टोव रखा है,
सारा कुछ अवेलेबल है।
हाँ।
है ना। आपके बाथरूम में थोड़ी रखा होगा चूल्हा स्टोव, चूल्हा है, स्टोव है, खाना का जो सारा आइटम है वो कहाँ रखा है, किचन में। That's why हम खाना कहाँ बनाएंगे, किचन।
किचन।
क्योंकि प्रोटीन सिंथेसिस के लिए जिन जिन एंजाइम्स का काम होता है, जिन जिन प्रोसेस का काम होता है पूरे तीनों स्टेप में, इनिशिएशन, इलोंगेशन, टर्मिनेशन, वो सारे कहाँ मिलते हैं, राइबोसोम के अंदर।
हाँ।
के अंदर।
इसलिए प्रोटीन कहाँ बनता है, सिंथेसिस कहाँ होता है, राइबोसोम के अंदर। यानी अमीनो एसिड घुसता है और प्रोटीन बन के निकलता है। ये मेन फंक्शन है, this is called, इसीलिए उसको प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है।
निकल जाता है।
ये बहुत इंपॉर्टेंट topic है
Yes, factory of protein.
Protein
कि राइबोसोम को क्या बोलते हैं हम लोग, प्रोटीन की फैक्ट्री, Because ये synthesize the protein from amino acids, ठीक है।
फैक्ट्री। protein
यानी क्या होता है, अगर इसका हम थोड़ा समझना चाहें कि कैसे करता है, ये आप इसको समझिए। ये राइबोसोम का स्ट्रक्चर होता है, ये smaller sub unit, larger sub unit, और ये स्ट्रैंड होता है mRNA strand, ठीक है।
हम्म।
इस mRNA strand में यहाँ से अमीनो एसिड घुसते हैं और यहाँ से प्रोटीन बन के निकलता है।
निकलता है।
यानी अगर राइबोसोम ना होता तो ये पॉसिबिलिटी ना होती। हमारे अंदर 80S ribosome है तो हमारे में 80S से बनता है, बैक्टीरिया वायरस में 70S type का राइबोसोम है तो उनसे 70S। ये हमारा हो गया राइबोसोम।